ऑलराइट, तो गाइस हम सभी को लगता है ट्रेडिंग से पैसा कमाना बहुत ज़्यादा आसान है एंड हम किसी की भी Tip या किसी की भी एडवाइस फॉलो करेंगे और हम अल्टीमेटली प्रॉफिट बना सकते हैं। इनफैक्ट मैंने कई सारी पुरानी वीडियोस में बताया है कि पेड कॉल गलत होती है, पेड कॉल नहीं लेना चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि भाई साहब तुम क्या बता रहे हो यार, मैंने बहुत से प्रॉफिट करे हैं, कि यहाँ तक कि कुछ लोग तो ये बोलते हैं कि मैंने करोड़ों रुपए तक बना लिए सिर्फ Tip और एडवाइस फॉलो कर करके। एंड गाइस इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी कमाल की चीज़ें दिखाने वाला हूँ ना। मैं ये नहीं बोलता कि प्रॉफिट्स नहीं होते हैं, प्रॉफिट्स होते हैं, बट कितने प्रॉफिट्स होते हैं और कितने लॉस होते हैं ये सारी चीज़ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एंड I know कि ये वीडियो अगर आप लास्ट तक देखोगे ना तो आपकी आंखें खुल जाने वाली है, क्योंकि ये जो पेड calls का इतना सारा ग्रुप चल रहा है ना, इतने सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, उन लोगों के ऊपर मैं एक बहुत तगड़ी बात बताने वाला हूँ। एंड आपको कुछ दिखाऊंगा भी एग्जाम्पल, ताकि आपको खुद पता चले। देखो मेरा काम है फैक्ट्स बता देना, डिसीजन लेना आपका काम है, पेड कॉल लेना नहीं लेना, किसी की एडवाइस फॉलो करना नहीं करना, वो आपका काम है। मेरा काम क्या है कि मैं बस आपको सही चीज़ प्रोवाइड कर दूं, सही रास्ता बता दूं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको क्लियरली बताने वाला हूं। तो बिना टाइम गवाए हुए हम चलते हैं अपनी फ़ोन की स्क्रीन पे, क्योंकि मैं आपको फ़ोन की स्क्रीन पे इसलिए ले जा रहा हूं ताकि मैं आपको एग्जैक्टली शो कर पाऊँ कि मेरे साथ क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे मैं एक मिनट स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। ऑलराइट, तो गाइस ये मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दी है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक लड़की है जिसका नंबर मैं हाइड कर देता हूँ। तो इन्होंने मुझे मैसेज किया, ठीक है। अब मैसेज क्या किया तो हम direct step by step message पढ़ते हैं। उसने बोला हेलो, मैंने बोला हाँ जी, I am Monali and you, मैंने बोला I am Aatif Khan. उसने बोला ओके, तो who are, मैंने पूछा उससे who are you, कौन है। तो उसने ये बताया कि ट्रेडिंग कैसी चल रही है आपकी। तो मैंने उससे पूछा आपको कैसे पता कि मैं ट्रेडिंग करता हूँ। तो उसने बोला कि अपडेट ट्रेडर लिस्ट में आपका नंबर था। एंड I know जब भी हम कोई ब्रोकर के पास जाते हैं ना तो वो हमारा डाटा बेच देते हैं ऐसी ऐसी वेबसाइट सबके पास, जहाँ से इन लोगों को हमारा नंबर मिल जाता है। आप भी जब डीमेट अकाउंट खुला लेते हो उसके बाद आपको भी बहुत सारी calls आती होंगी, और अगर नहीं आती है तो मुझे बताइएगा, और अगर आती हैं तो भी उसके लिए भी कमेंट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने पूछा फरमाइए क्या हेल्प कर सकती हूँ। तो इसने मुझे क्या पूछा है, निफ्टी बैंक निफ्टी में वर्क करते हैं आप? मैंने बोला ना जी ना, वर्क नहीं करता, मैं बस उसमें सिर्फ ट्रेड करता हूँ। मैंने उसको बोला मज़े में, ठीक है, क्योंकि मजाक। तो उसने मुझे कुछ नहीं किया, क्या किया, एक कॉल मेरे को फॉरवर्ड कर दी, ठीक है, जिसमें उसने बोला था बैंक निफ्टी का 42,900 का पी आपको बाय करना है 4 मई की एक्सपायरी का, जिसका जो बाइंग प्राइस है वो 300 से लेकर 320 के बीच में आपको बाय करना है। एंड उसका टारगेट जो है वो 400 से लेकर 450 रुपये तक का है। एंड स्टॉप लॉस जो है वो 229 का है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉप लॉस लगभग 70-80 पॉइंट का आ रहा है हमारा, ठीक है। और वहीं पर टारगेट जो है लगभग 100 पॉइंट का है और 150 पॉइंट का है। तो ओवरऑल देखा जाए तो बहुत अच्छा ट्रेड इन्होंने प्रोवाइड किया है एंड वो हमें दिख रहा है कि भाई स्टॉप लॉस भी है, टारगेट भी है। तो ज़्यादातर जो फ्रेशर लोग होंगे वो ले लेंगे, ठीक है। और आपकी जगह जब मैं था ना तो मैंने भी यही किया था, मैंने भी ट्रेड ले लिया था, बट मैंने इनको कोई रिप्लाई नहीं किया। उसका शाम को ये 10 बजे का मैसेज है सुबह का, उसका शाम को 5-6 बजे के आसपास इनका मैसेज आता है प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट के साथ, जिसमें इन्होंने 304 पे बाय किया है एंड 347 पे अपना ट्रेड जो है एग्जिट कर दिया है, ठीक है। एंड इनको टोटल प्रॉफिट जो है वो लगभग 10,000 रुपये का हुआ है। और इन्होंने कितने लॉट से काम किया था, तो इन्होंने 10 लॉट से काम किया है, यानी कि लगभग अगर मैं बात करूं तो 1 लाख के आसपास का इनका कैपिटल इन्वॉल्व है। अब 1 लाख के कैपिटल में इन्होंने 10,000 का प्रॉफिट निकाला है, तो कोई गलत बात नहीं है, सही निकाला है, ठीक है। लेकिन मसला ये आता है ना, मैं आपको आगे की भी चैटिंग दिखा देता हूँ ताकि आप बोले कि नहीं बंदा कुछ भी बोल रहा है। मैंने उसको बोला ग्रेट, प्रॉफिट तो कर लिया आपने, बट इसका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कहाँ है, ठीक, कहाँ गया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। अब उसने बोला कौन सा रेशियो, नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड लिया है मैंने पहली बात तो, ठीक है। उसका बोलने का मतलब ये, कहाँ से रिस्क लगा आपको, वो मुझे पूछ रही कहाँ से रिस्क लगा आपको, 50 पॉइंट की बुकिंग की और सेफ एग्जिट कर लिया। मैंने बोला अच्छा जी, आपने एनालिसिस की थी या किसी ने Tip दी थी? तो बोली रही सेल्फ, मतलब खुद उसने एनालिसिस की थी एंड उनकी कंपनी है जो रिसर्च करती है, लेवल निकालती है एंड वो लोग खुद भी इस चीज़ को आइडेंटिफाई करके अपने क्लाइंट्स को देते हैं, ऐसा उनका बोलने का मतलब है। तो ओवरऑल ये जो सारी कन्वर्सेशन हुई उसका मैं आपको शॉर्ट फॉर्म बता देता हूँ ताकि आपको एग्जैक्ट समझ में आए, ठीक है। मैंने इनको क्या बोला आप देख सकते हो मैसेज में। मैंने इनको ये बोला कि यहाँ पर आपने 300 पे बाई किया, ठीक है, आपने 70-75 पॉइंट का एसएल दिया वो भी ठीक है, लेकिन आपने 50 पॉइंट पे जो बुकिंग करके निकल गए, यानी कि आपने रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ छेड़छाड़ कर दी, ठीक है। मैं हमेशा बोलता हूँ जो बिगिनर बनता है उसको 1:1 के ऊपर अगर मिलता है ट्रेड तब वो ले, इनफैक्ट 1:1 का ट्रेड भी मिल रहा है तो भी वो अवॉइड कर दे, ठीक है। लेकिन इनके केस में क्या है कि जो एसएल है वो ज़्यादा बड़ा है, लेकिन जो प्रॉफिट का इन्होंने एग्जिट किया वो बहुत कम है। एंड आपको बिलीव नहीं होगा, ऐसे बहुत से ट्रेड ये लोग प्रोवाइड करते हैं जिसमें आपका जो एसएल है वो बड़ा रहता है एंड टारगेट छोटे रहते हैं, या फिर कई केस में एसएल प्रोवाइड ही नहीं करते। क्यों नहीं प्रोवाइड करते? क्योंकि एसएल रहेगा नहीं तो एसएल हिट होगा नहीं और प्रॉफिट बनेगा तो हम बोलेंगे कि हमारी कॉल से प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट हुआ, जैसे कि इसमें हो रहा है। लेकिन यहाँ पर रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो देखिए कि यहाँ पर इनका जब एसएल हिट होता, ठीक है, तो ये एसएल तो दिखाते नहीं है, और अगर हिट होता तो 70-75 पॉइंट इनको देने पड़ते। अब जब इन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की तो सिर्फ 50 पॉइंट पे ही प्रॉफिट बुकिंग की और एग्जिट ले गए। लेकिन ये चीज़ फ्रेशर को कौन बताएगा? तो फ्रेशर तो गाइज इसके झांसे में तुरंत आ जाते हैं, वो सोचते हैं कि यार हमारा जो प्रॉफिट है वो अब होने लगेगा, ठीक है, क्योंकि मैडम जी का प्रॉफिट हो गया तो हमारा भी होगा। एंड ये लोग ऐसे लोगों को अप्रोच करते हैं जो लोग नए होते हैं, जिनका नंबर इनको कहीं से मिल जाता है। तो भाई मेरे, सबसे पहली चीज़ रिस्क मैनेजमेंट ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ट्रेडिंग के अंदर, ठीक है। और अगर आप किसी की Tip फॉलो भी कर रहे हो इस तरह से, तो आप देखो कि वो बंदा सेबी रजिस्टर्ड है या नहीं है।
और उसके बाद में अगर उसको खुद से ट्रेडिंग आती ना यार, तो वो अपनी ट्रेडिंग पे ध्यान देता कि जाके व्हाट्सएप पे लोगों को अप्रोच करता। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये सोचना है कि जिस बंदे को ट्रेडिंग आती है वो बंदा ये सारी चीज़ें बोलता ही नहीं। और सबसे कमाल की बात तो ये, मैंने उससे पूछा कितना टाइम हो चुका है आपको, तो बोल रही 4 साल का एक्सपीरियंस है। 4 साल जो बंदा ट्रेड करेगा, मुझे खुद 1.5 साल हो चुके हुए होंगे I think, अभी 1.5 साल में मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी, लॉस भी किए हैं, प्रॉफिट भी किया है, लेकिन इन बंदी को, इनको 4 साल हो गए और बंदी को यही नहीं पता कि रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है, रिस्क मैनेजमेंट क्या होता है, कुछ पता ही नहीं है इनको। तो मतलब ये है कि इनको कोई ट्रेडिंग से लेना देना नहीं है, इनको बस आपके प्रॉफिट से लेना है। अब अगर मैं इनका बोलता ना कि मुझे और डेमो दो, तो ये मुझे डेमो देती, उसके बाद ये अपनी पेड सर्विस बेचती। अल्टीमेटली मोटिव इनका ये है कि भाई क्लाइंट को पेड सर्विस दें और उनको प्रीमियम के नाम पे हम पैसे चार्ज करें, बस। तो अब बहुत से ज्ञानी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बोलेंगे क्या कुछ भी लोगों को बताता रहता है, मैंने बहुत प्रॉफिट किया, मैंने बहुत सारा अच्छा खासा लॉस रिकवर कर लिया यहाँ से, तो तू क्यों बोल रहा है ये सारी चीज़ें। तो भाई मेरे किया होगा आपने यार, लेकिन मैं उन 1-2% लोगों को नहीं देख रहा हूँ ना, मैं उन 99-98% लोगों को देख रहा हूँ जो लोग प्रॉफिट नहीं कर पाते, इन लोगों के चक्कर में आके अपना जो कैपिटल होता है वो भी मार्केट में गवा देते हैं। तो ओवरऑल लंबी बात को एक लाइन में समझाना है कि आपको Tip या calls इन लोगों की लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो भाई मेरी तरफ से हमेशा से आपके लिए जवाब नहीं रहा है कि इनकी टिप्स आपको कभी फॉलो नहीं करनी है। आपको ट्रेडिंग जो है वो खुद सीखनी है। ट्रेडिंग जो है वो कोई नहीं आपको सिखा सकता, क्योंकि जब तक आप खुद नहीं उस चीज़ को सीखेंगे, ठीक है। और इस तरह के लोग जो भी आ रहे हैं, आपको कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, तो उन लोगों को दूर रहो, ठीक है। हाँ, ऑब्जर्व करो, देखो ऑब्जर्वेशन सब कुछ है। आपको लगता है कि ये बंदा सही कर रहा है ना, तो उसको फॉलो करो। और अगर कोई लग रहा है कि ये बंदा गलत है, चाहे वो मैं खुद ही क्यों ना हो यार, आजकल यूट्यूब पे हर कोई बंदा वीडियो बना रहा है, तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद नहीं आती तो चैनल को अनसब्सक्राइब मारो और दोबारा कभी मत आना इस चैनल पे, ठीक है। या फिर अगर आपको कोई बंदा ऐसा लग रहा है कि बेकार मेरे को चीज़ें बता रहा है, तो उस चैनल को अनसब्सक्राइब मारो यार। जो बंदा लग रहा है आपको अच्छा बता रहा है उसको सब्सक्राइब मारो, बात खत्म। तो अब अगर इन लोगों को फॉलो करना भी है, ठीक है, मैं तो एकदम सजेशन नहीं दूंगा, लेकिन फिर भी कुछ लोगों के अंदर चुल मची होती है ना कि फॉलो करना है मुझे, फॉलो करना है मुझे, ट्रेडिंग करनी है, इनकी टिप्स लेनी है, तो आप रिस्क मैनेजमेंट के साथ लो, थोड़े बहुत आप प्रॉफिट डेफिनेटली कर लोगे, लेकिन रिस्क मैनेजमेंट आपका होना चाहिए खुद का। अब अगर रिस्क मैनेजमेंट के बारे में कुछ पता ही नहीं है तो फिर मुश्किल है यार। उसके लिए मैंने ये वाली वीडियो बना रखी है, इस वीडियो पे क्लिक करो। इस वीडियो में मैंने ना डिटेल में सारी चीज़ें बताई हैं रिस्क मैनेजमेंट को लेके, खास करके जो लोग ऑप्शन फीचर में ट्रेड कर रहे हैं ना, ऑप्शन एंड फ्यूचर्स के अंदर, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर। तो इस वीडियो पर क्लिक कीजिए एंड पूरी वीडियो देखिए। मैं मिलता हूँ आपको इसी वीडियो में।